साथियों, बिजली का सामान तो सबके घर में होता है, इसको कहते हैं हम लोग इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस, जिसमें कि आपके पास आता है टीवी, आपके पास फ्रिज है, आपके पास वॉशिंग मशीन है, डिश वॉशर आपके पास में है, माइक्रोवेव आपके पास में है, ऐसी बहुत सारे गैजेट्स हर किसी के घर में। और यहाँ पर है बहुत बड़ा कन्फ्यूज़न। साथियों, फ्रिज को लोग वाटर एलिमेंट समझते हैं क्योंकि इसमें पानी रखा होता है ना, ठंडा भी होता है। कहते हैं फ्रिज है ना ये, बहुत सारे बहुत सारे लोग जिनको वास्तु के बारे में ज़्यादा नहीं पता है वो कहते हैं ये वाटर एलिमेंट है और उसको रख देते हैं नॉर्थ ईस्ट में उठा के। इसी तरह से और भी बहुत सारी चीज़ें होती है, जैसे डिश वॉशर होता है। डिश वॉशर कहाँ पर आएगा? सबसे बड़ी समस्या जो मेरे सामने आई, जिसकी वजह से मैंने ये वीडियो बनाई साथियों, वो है बिजली की मोटर पानी की, जो पानी उठाने वाली होती है। साथियों, मैंने ऐसी एक नहीं कम से कम बीस साइट देख ली जहां पर कि वास्तु कंसल्टेंट आया, उसने ये कहा कि बोरिंग तो करो नॉर्थ ईस्ट में, जो सरकारी पानी आ रहा वो तो रखो नॉर्थ ईस्ट में, लेकिन मोटर होनी चाहिए वहां से साउथ ईस्ट में। सत्तर सत्तर अस्सी अस्सी मीटर लंबे प्लॉट मैंने देखे जहां पर कि मोटर भाई साहब ने रखी हुई है साउथ ईस्ट में और पानी का जो उनका पॉइंट है, वहाँ का जो बोरिंग है वो है नॉर्थ ईस्ट में। क्या वास्तु? साथियों, ऐसा काम करो कि जिससे नमूना ना बने, बेवकूफ़ ना बने और जिसमें हम अपना दिमाग इस्तेमाल करें। मैं आज आपको समझाने वाला हूं इन सब इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस के बारे में। ये वीडियो आपके ज़िंदगी के लिए एक बहुत बड़ा अमृत बनने वाला है, एलिक्सर बनने वाला है। मत छोड़ना इसका एक भी पॉइंट। जाना चाहते हैं आखिर तक तो चलते रहिए मेरे साथ इस वीडियो पर।
अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त सेलिब्रिटी Vastu Consultant, Vastu Shastra के एनसाइक्लोपीडिया डॉक्टर Anand Bhardwaj.
नमस्कार साथियों, डॉक्टर Anand भारद्वाज आपके लिए लाया है बहुत अच्छे अच्छे पॉइंट्स वास्तु के बताने के लिए। साथियों, इसमें जो है बहुत सारी चीज़ें छुपी रहती हैं, बहुत सारी चीज़ें हमें पता चल जाती हैं। अब इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस हर एक घर में होते हैं, आप देख रहे हैं बहुत सारे सामान आपके घर में भी होंगे। अब यहाँ पर क्या होता है, समस्या आ जाती है बहुत ज़्यादा विकट। सर, हम फ्रिज कहाँ पे रखें, हम पानी की मोटर कहाँ लगाएं? पानी की मोटर जो है वो लोग कहते हैं वास्तव वाले अग्नि है, क्योंकि इसमें मोटर है, बिजली चल रही है, भैया इसको तो रख दो साउथ ईस्ट में। अच्छा, बोरिंग कहाँ पे करें, इसको कर दो नॉर्थ ईस्ट में। तो मोटर नॉर्थ ईस्ट में, साउथ ईस्ट में, और आपका पानी का बोरिंग नॉर्थ ईस्ट में। बड़ी बड़ी फैक्ट्री जिसकी लंबाई चौड़ाई पचास मीटर, सौ मीटर, दो सौ मीटर, और वहाँ पे फंस जाते हैं बहुत ज़्यादा। वास्तु आपके जीवन की समस्याओं को हल करता है और क्रिएट नहीं करता कभी भी। और मैं हमेशा कहता हूँ कि one should be a part of solutions, not the part of problems. मैं आपके लिए समस्याएं हल करता हूं और साथ में ऐसे नहीं करता कि हाँ कह दिया जैसे मर्जी कर दो ना, मैं उसका लॉजिक बताता हूं साइंटिफिक, और साथ में ऑथेंटिक बात भी करता हूं आपसे। अब देखिए साथियों, आप देख रहे हैं कि एक अगर हमारे पास कोई जगह है जहां पर कि हमने जो है अपना ये सामान लगाया हुआ है, तो किसी भी घर में किसी भी स्थान पर आपको ऐसा कुछ मिल जाएगा कि कोई भी प्लॉट, कोई भी भूखंड हमारा है और इस भूखंड में मान लेता हूँ ऊपर हमारा पश्चिम दिशा है, वेस्ट है, ये हमारे पास वेस्ट, ठीक है। तो जब वेस्ट यहाँ पर होगा तो नॉर्थ यहाँ पर आ जाएगा और ईस्ट यहाँ पर आ जाएगा, इसके साथ साथ जो है साउथ यहाँ पर आ जाएगा। अब ऐसी कंडीशन में जितने भी आपके पास इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज होते हैं उनको क्या करना है आपने, अगर आपका पानी का बोरिंग, अगर आपने वाटर का बोरिंग अपना घर में अगर नॉर्थ ईस्ट में कर रखा है, सपोज कि यहाँ पर आपका जो है ये आपका बोरवेल है, ये अगर आपका बोरवेल है या सरकारी पानी का नल जहाँ से भी आया, घूमते घामते कहीं पर भी आया, अगर यहाँ पर है, यहाँ पर हो सकता है। देखिए कोने में तो हम इसको, आपको याद होगा मैंने आपको मना किया था बहुत पहले कि कभी भी कॉर्नर में जो है ये जो जो दिशा बनती है हमारी, एक इमेजनरी हमारे पास ये एक डायगोनल बन जाता है, इसके ऊपर बोरिंग कभी नहीं होना चाहिए, इससे हटके होना चाहिए, या तो नॉर्थ में हो या ईस्ट में हो, ठीक है। अगर बोर यहाँ पर होता है तो मोटर भी यहीं पर आएगी, जो बिजली की मोटर है वो भी यहीं आएगी, नॉर्थ ईस्ट में ही आएगी। फिर से रिपीट कर रहा हूँ क्यों आएगी, अब लॉजिक समझ लेना। एक पानी और एक बिजली की मोटर, इन दोनों में पावरफुल कौन सा? पावर तो पावर दे रही है मुझे, लेकिन इसमें जो डोमिनेटिंग फैक्टर है साथियों, वो डोमिनेट करने वाला जो फैक्टर है यहाँ पे वाटर है। इतना निकल रहा है पानी, हजारों लीटर बाल्टियाँ भर भर के वहाँ से पानी निकल रहा है, मोटर फेंक रही है वहाँ से, और बिजली की मोटर जो है वो बहुत छोटा, उसका जो आयतन है, उसकी जो वैल्यू है, उसका जो स्थान है वो इतना छोटा है कि वो हीट पैदा नहीं कर रही है। और बिजली की जो मोटर होती है वो कभी-कभी भट्टी नहीं बना करती कभी भी। तो जो पानी है यहाँ पर वो डोमिनेटिंग फैक्टर है, इसलिए यहाँ पर पानी का बोर होना चाहिए। और मैं चैलेंज करता हूँ सब वास्तु वालों को जो कहते हैं कि मोटर यहाँ पर नहीं होनी चाहिए। अब क्यों, कैसे? क्योंकि अगर यहाँ पे मान लिया मैं सबमर्सिबल मोटर यूज़ करता हूँ, सबमर्सिबल पंप यूज़ करता हूँ जिसकी मोटर ज़मीन के अंदर जाती है, तो वो मुझे जो है दिखा दें, वो दिखा दें और सबमर्सिबल की मोटर लगा दें साउथ ईस्ट में और बोरिंग कर दें यहाँ पर, साथ ही संभव ही नहीं है। अनप्रैक्टिकल बात, जो प्रैक्टिकली पॉसिबल ना हो उसके बाद कभी नहीं करनी चाहिए। और मैंने आपसे बोला कोई भी मोटर होगी यहाँ पर तो यहाँ पे पानी डोमिनेट करेगा, वाटर डोमिनेट करता है। अब इसके बाद आते हैं हम नेक्स्ट लेते हैं, इसके बाद में फ्रिज के बाद। हो सकता है कि आपकी जो किचन है, आपकी किचन साउथ ईस्ट में बना रखी होगी आपने, क्योंकि वो आप वास्तु के बारे में काफ़ी जानते हैं और आप सीखते भी रहते हैं वास्तु को, और यहाँ पर आपने बना रखी है। और जो किचन है आपकी कुछ इस तरह से बनाई आपने, राइट। यहाँ पर आपके जो है गैस के चूल्हे आ गए और यहाँ पर आपका आ जाता है सिंक, राइट। यहाँ पर और कुछ बर्तन मांजने का, धोने का कुछ ही बन जाता है। अब क्या होता है कि जो आपने फ्रिज रखना है, फ्रिज को सबसे पहले तो माइंड से ये बात निकालो कि फ्रिज वाटर एलिमेंट है। फ्रिज वाटर एलिमेंट नहीं है।
लॉजिक क्या है इसका? जैसे फ्रिज आप जिस समय खोलेंगे दो मिनट के लिए, एक मिनट के लिए, पचास सेकंड के, दस सेकंड के लिए और पानी निकालेंगे, केवल और केवल मात्र और मात्र उतने समय के लिए वो ही वो अपनी जो है कूलनेस आपको देगा। पानी वहाँ पर देखेगा, पानी निकालेंगे आप। जैसे ही पानी निकालते हैं तो वो 24 घंटे, आपको पता है कि फ्रिज के आसपास जो कितनी हीट पैदा होती है, भट्टी बनी पड़ी होती है फ्रिज के पीछे। तो वो जो फ्रिज है साथियों, वो ऐसा इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज है, उसके अंदर जो डोमिनेटिंग फैक्टर है उसके अंदर हीट है, गर्मी है, जो कि फ्रिज के आसपास फैली होती है उसके सर्किट के कारण। वाटर एलिमेंट जो उसमें है वो वाटर एलिमेंट की वैल्यू बहुत कम है। डोमिनेटिंग फैक्टर मोटर में क्या बताया था, पानी के मोटर में पानी, और इसमें जो डोमिनेटिंग फैक्टर है इसके अंदर है अग्नि। तो जो फ्रिज हमारा होगा उस फ्रिज को अगर आपने रखना है, यूज़ करना है कहीं पर भी, तो आप कभी भी ध्यान करना कि नॉर्थ ईस्ट में फ्रिज को नहीं रखना, नॉर्थ ईस्ट में फ्रिज को नहीं रखना। नॉर्थ ईस्ट को छोड़ के कहीं भी रखें, अवॉइड करें। साउथ वेस्ट में भी ना हो तो अच्छी बात है, पर इतना सीरियस नहीं है। नॉर्थ ईस्ट को छोड़ के कहीं भी रखें। अब जो फ्रिज होता है आपका, उस उसके लिए सबसे अच्छी जगह कौन सी होती है? सबसे अच्छी जगह होती है साथियों north west. North west fridge के लिए बहुत अच्छी जगह होती है। फ्रिज और पानी की मोटर, ये दो पॉइंट मैंने आपको जो बताए हैं अभी, इन पर ध्यान आपने सबसे पहले देना है। इसके अलावा आपके पास बहुत सारे अप्लायंसेज, जैसे मैंने आपको बताया था, आपके पास होंगे, और इनमें जो है आपके पास अप्लायंसेज देखिए, ये आपके पास फ्रीजिंग है, यहाँ पर फ्रीज़र है, ये भी पीछे से भट्टी बनी पड़ी है, बहुत ज़्यादा हीट निकाल रहा है पीछे से। इसको कहाँ लगाना है आपने? नॉर्थ वेस्ट में लगाना है, सबसे अच्छी जगह, क्योंकि साउथ ईस्ट में तो आपने फायर ले ली, वहाँ पर आपका गैस का चूल्हा वहाँ रखा है आपने, वहीं पर आपका माइक्रोवेव ओवन लगाना होता है आपको। साउथ ईस्ट के अंदर जो है साउथ वाली जो स्लैब आती है घूम के, उसके ऊपर आपने जो है ये आ, लगा सकते हैं माइक्रोवेव ओवन। माइक्रो उसके बाद में आपका आ, ये आपका फ्रिज, फ्रिज के बाद में आपका आता है वॉशिंग मशीन। बहुत ज़्यादा सवाल मेरे पास आते हैं। अब जैसे आपके पास वॉशिंग मशीन है, वॉशिंग मशीन के लिए कपड़े धोने की मशीन होती है, डिश वॉशर आपके पास में होता है, इसमें डोमिनेट करने वाला जो फैक्टर है इसके अंदर वाटर है, पानी है, ठंडा है, कूल है। इसको कहाँ लगाएंगे? जैसे मैंने आपको बताया था, सबसे अच्छी जो दिशाएँ इसके लिए बनती हैं वो बनती हैं साथियों नॉर्थ वेस्ट, नॉर्थ वेस्ट उत्तर पश्चिम, जिसको हम कहते हैं वायु कोण। ये वायु कोण बन जाता है। और अगर आपका बाई चांस प्लॉट कभी ऐसा होता ना, जैसे कई बार मुझसे पूछते हैं कि सर हमारे पास एक कोना नॉर्थ है, एक, एक कोना हमारे पास में ईस्ट बन जाता है। अगर आपका प्लॉट घूमा हुआ है तो जिस जगह पर भी आपने इसको लगाना है वहां पर आपके लिए जो है वही सिद्धांत यूज करना है। जब मैं नॉर्थ वेस्ट कहता हूं, उत्तर पश्चिम कहता हूं साथियों, अगर आपका प्लॉट घूमा हुआ है तो अपने आप इमेजिन कर लिया करो कि नॉर्थ वेस्ट का मतलब होता है नॉर्थ से लेकर वेस्ट तक। अगर ऐसे प्लॉट घुमा हुआ है आपका तो ऐसे केस में आपको जो है जो ये लगानी है वॉशिंग मशीन जो लगानी है अपनी, वो आपकी यहाँ पर आएगी। फ्रिज भी यहाँ पर आपका आएगा नॉर्थ वेस्ट में। क्या क्या यहाँ पर आया आपका? एक तो वॉशिंग मशीन यहाँ पर आई, दूसरा आपका फ्रिज यहाँ पर आया, और आजकल जो है आजकल आपके पास में एक चीज़ और भी होती है, डिश वॉशर होता है बहुत से घरों के अंदर जिसमें कि बर्तन धोए जाते हैं। तो यहीं पर आपका जो है डिश वॉशर भी इसी जगह पर आपका आएगा। तो यहाँ पर आपका डिश वॉशर भी आ गया। कितना सारा सामान आपका नॉर्थ वेस्ट में आ गया। अब अगर इसको मजबूरी आपको पड़ जाए किसी वजह से साउथ ईस्ट में लेने के लिए कि नॉर्थ वेस्ट में नहीं आ पा रहा है, साउथ ईस्ट में ले लें, तब ध्यान कर लेना एक बात को कि ये जो वॉशिंग मशीन है ये 100 परसेंट आपकी जो है ऑटोमेटिक होनी चाहिए, क्योंकि साउथ ईस्ट में जो सेमी ऑटोमेटिक होती हैं, मैनुअल होती हैं, जिसमें पानी बहुत देर भरा रहता है, वहाँ पर पानी का भरा रहना अच्छा नहीं है साउथ ईस्ट में, चाहे आपका प्लॉट सीधा हो या टेढ़ा हो। अगर आपका प्लॉट मान लिया बिल्कुल सीधा भी है, जिसके अंदर बीच में हमारे नॉर्थ आ रहा है, इधर साउथ आ जाता है, इधर वेस्ट पश्चिम आ जाता है, इधर पूरब आ जाता है, तो इस केस में भी ध्यान करना कि अगर आपके पास में कोई वॉशिंग, कोई आपके पास वॉशिंग मशीन है और वो जो है साउथ ईस्ट में आपने रख, रखते हैं मजबूरी में, कोई दिक्कत नहीं है, तो यहाँ पर पानी को भर के नहीं रखना। पानी की बाल्टियाँ भरने के लिए ड्रम के ड्रम भर भर भरने के लिए मना करते हैं, बोरिंग के लिए मना करते हैं, छत के ऊपर पानी की टंकी मना करते हैं, क्योंकि अग्नि है, अग्नि और पानी एक दूसरे के दुश्मन है साथियों। इसके बाद ये ये बताया मैंने आपको, बिल्कुल ठीक है इसके लिए नॉर्थ वेस्ट बिल्कुल ठीक है। अब इसके अलावा कुछ अप्लायंसेज मैं आपसे शेयर करता हूँ अभी और। अब देखिए टीवी, टीवी जो है आपका होना चाहिए हमेशा। देखो ये फिर टेक्निकल पॉइंट आ गया साथियों, आज जब मैं पॉइंट ले रहा हूँ ना, फैक्टर ले रहा हूँ, ये कुछ हटे हुए लाइन से। आ, अब इसमें साथ साथ लॉजिक चल रहा है। देखिए टीवी होता था, जो पुराना ज़माना हुआ करता था ना, जिसमें कि डिब्बे टाइप का टीवी हुआ करता था, एक डब्बा होता था, बॉक्स हुआ करता था, उस उस टीवी को हमेशा साउथ ईस्ट में रखा करते थे, क्योंकि भट्टी बनती थी, दस हज़ार वोल्ट के उसके अंदर जो है डायोड डायोड वॉल वॉल उसके अंदर हुआ करते थे, वो जो वॉल पहले हीटअप हुआ करते थे, उसके बाद में हमारा टीवी चला करता था। पुराने रेडियो ट्रांजिस्टर भी ऐसे चला करते थे, वो हीटअप हुआ करते थे। उनके लिए जो लोगों ने लिखा, किताब में लिखा, अखबार में लिखा, नेट पे लिखा, वो लिखा कि साउथ ईस्ट में होना चाहिए उस, उस, उसको टीवी को। लेकिन आज का ज़माना जो है ये एलईडी का है, प्लाज्मा का है, ऐसे ऐसे टीवी है जो कि गर्म नहीं होते, इनमें इनमें भट्टे नहीं बनती, हीटअप नहीं होते। और वास्तव में हम कहते हैं कि जब भी कुछ करते हैं, आप बैठते उठते हैं तो आपका फेस ईस्ट में होना चाहिए, नॉर्थ में होना चाहिए। तो जितने भी टीवी आपने यूज़ करने घर के अंदर, टेलीविज़न आपके पास एलईडी हो या आपके पास में प्लाज्मा हो या जो जितने मॉडर्न टीवी जितने भी आ रहे हैं, वो सब के सब हमेशा होने चाहिए। कहाँ होना चाहिए नोट कर लेना साथ ही, नोट किया करो, जो मैं बताता हूँ उसके नोट बनाया करो, कॉपी पेन लेकर बैठा करो। विश्वास करना, विश्वास करना, अगर आप मेरे साथ में एक साल चलते रहेंगे तो बढ़िया वाले Vastu Consultant बन जाएंगे। और मैं एक वीड-, कुछ वीडियो ऐसे भी बनाऊंगा जिसमें आपकी आंखें ये खोलूंगा कि कुछ Vastu Consultant कुछ और Vastu कर रहे हैं, वो पता नहीं राउंड बना देते हैं, गोला बना दिया और उसी के अंदर पूरा घुमा दिया, उसके अंदर बीस तीस पचास सौ दिशाएं बना देते हैं और बड़ा भ्रम फैल रहा है उसका।
आपको याद रखना है, वास्तुशास्त्र केवल और केवल पांच तत्वों पर चलता है, भूमि, जल, वायु, अग्नि, आकाश, और पांच इसके अंदर जो है उपदिशाएं हुआ करते हैं। इसके अंदर जो है सोलह, बत्तीस, चौंसठ वाला सिद्धांत कोई भी नहीं है, एक सौ अट्ठाईस दिशाओं वाला कोई सिद्धांत नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है, ना था ना है ना होगा। कोई बना ले अपना तो उसके बाद। अब आते हैं इसके बाद में टीवी के ऊपर। जैसे मैंने आपसे कहा था, या तो होना चाहिए हमारा पूरब की दीवार पर, या तो होना चाहिए पूर्व की दीवार पर, और या होना चाहिए इसको नॉर्थ में यानी उत्तर की दीवार पर। दो ही दीवारें होती हैं, दो ही दिशाएं होती हैं जहां पर के आपके टीवी को होना चाहिए। पर मजबूरी पड़ जाती है बहुत बार, अगर मजबूरी पड़ जाती है तो इसको आप जो है पश्चिम में भी ले सकते हैं, वेस्ट में ले सकते हैं, पश्चिम में कोई समस्या नहीं है। ये हम बात कर रहे थे टीवी की, देखो टेलीविज़न की बात कर रहे हैं अभी हम, ये जो आजकल यूज़ हो रहे हैं टेलीविज़न की बात कर रहे हैं, ठीक है, इसमें आपने गलती नहीं करनी। और इसके बाद आते हैं नेक्स्ट, ये देखिए वही टीवी है, अभी आपको बता रहे थे हम। ये जो टीवी है हमारा, ये टीवी हमारा आएगा आ, या तो आएगा हमारा ये नॉर्थ में, उत्तर में, या आएगा हमारा ईस्ट में, पूरब। अगर आपका प्लॉट घुमा हुआ है, फिर उस पॉइंट पर जाता हूँ, अगर घुमा हुआ है प्लॉट तो इसको जो है लगा सकते हैं हम लोग नॉर्थ ईस्ट में लगा सकते हैं आराम से, थोड़ा सा हटा के, थोड़ा सा नॉर्थ ईस्ट से नॉर्थ की तरफ, या थोड़ा सा नॉर्थ ईस्ट से ईस्ट की तरफ, उत्तर पूरब से इसकी तरफ। हाँ, उत्तर पश्चिम में, नॉर्थ वेस्ट में भी लगा सकते हैं, साउथ ईस्ट में भी चलेगा, कोई समस्या नहीं है। आपको दिशाएं उसमें कई मिल जाती हैं। जैसे आपका अगर कहीं पर भूखंड है आपके पास घुमा हुआ है, मान लेता हूँ एक भूखंड आपका ऐसे बनता है और इसमें मान लिया यहाँ पर इधर उत्तर आ जाता है, इधर आपका पूरब आता है, और यहाँ पर आपका जो है दक्षिण, और यहाँ पर आ जाता है आपका वेस्ट यानी पश्चिम आ जाता है। इस केस में आपका जो है ये ये टीवी यहाँ पर आ सकता है, यहाँ आ सकता है, यहाँ आ सकता है और यहाँ आ सकता है। कितनी सारी जगहें मैंने आपको टीवी के लिए बता दी। और आमतौर पे जो ड्राइंग रूम हमारा होता है जहाँ लगाते हैं टीवी को, वो आते भी यहीं पर हैं। साथियों, कोशिश करना कि बेडरूम के अंदर टीवी ना लगाएं। अगर आपको अच्छी ज़िंदगी जीनी है, साउंड स्लीप लेनी है आपको, और घर में चाहते हैं कि हस्बैंड वाइफ के बीच में प्यार बना रहे, टीवी को निकालो अपने बेडरूम में से। खैर, इसके बाद में अब आती है दूसरी चीज़ें। ये देखिए, मोबाइल सबसे बड़ा दोस्त और कट्टर दुश्मन हमारा, खा जाता है हमें। ये इतना इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन से पैदा होता है कि इसने ज़िंदगी भारी कर दी है। साथियों, इससे छुटकारा तो नहीं पा सकते हम, हमारी ज़िंदगी का अभिन्न अंग बन गया है। जैसे ऐसा लगता है अगर मोबाइल कहीं कहीं रख के भूल जाए हम, छूट जाए कहीं पर, ऐसा लगता है जैसे हमारा हाथ, हमारा अंग कहीं रह गया। ये तो हमारे एक शरीर का अंग बन गया पूरी तरह से, इसके बिना जी नहीं सकते। लेकिन इसकी नेगेटिविटी से बचने का आसान तरीका बताता हूँ कि उतनी देर बात करो जितनी देर जितनी देर ज़रूरी हो।
ये मान के चलो कि मुझे जो बात मुझे दो मिनट में करनी है दो ही मिनट में करूंगा। और मैंने देखा आजकल के बच्चे हैं, घर के लोग हैं, आदमी हैं, औरतें हैं, लेडीज़ हैं घर की, लगे रहते हैं आधा आधा घंटा एक एक घंटे तक। साथियों कितने बड़े रेडिएशंस पैदा करता है ये देख लेना, बहुत ज़्यादा करता है। इसकी दिशा भी कहाँ आती है? इसकी दिशा भी साथियों वही आएगी जो मैंने बताया था आपको। ये इसको रखना है तो आप नॉर्थ वेस्ट में रखो, जैसे चार्जिंग के लिए रात को। वैसे तो दिन में कहीं या पॉकेट में कहीं पड़ा होता है। अगर नॉर्थ वेस्ट में नहीं आता है तो फिर इसके बाद में साउथ ईस्ट, दक्षिण पूर्व, आग्नेय कोण में भी रख सकते हैं और उत्तर पश्चिम में भी रख सकते हैं, वायु कोण में आराम से, कोई समस्या इसमें आपको नहीं है रखने में। इसके बाद ये भी टीवी वही जैसे आप बताया, बहुत सारी फ़ोटो मैं इमेज इसलिए ले लेता हूँ साथियों ताकि ये मैं आप जो है इसको समझा पाऊँ और आपके मन में ये पूरी तरह से क्लियर हो जाए, कोई आपको डाउट ना रहे। ये देखिए फ्रिज रखा हुआ है, ये देखना है, ये जो फ्रिज है, ये फ्रिज को रखा हुआ है कहाँ? फ्रिज को रखा हुआ है इन्होंने ये नॉर्थ वेस्ट में। नॉर्थ वेस्ट फ्रिज के लिए बहुत अच्छी जगह, सबसे अच्छी जगह। साथ ही नॉर्थ वेस्ट बड़े काम का कोना है, कोई चीज़ कहीं भी सेट ना हो तो उठा के नॉर्थ वेस्ट में कर दो साथियों, बहुत आसानी से, कोई दिक्कत नहीं होती। इसके बाद और भी चीज़ें इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस के अंदर आती हैं हमारी। आ, फिर से देखो ये टीवी आ गया, ये जो टीवी हमारा, अच्छा देखिए ये जो टीवी लगा रखा ना, ये सीटिंग एरिया में है, ध्यान करना सीटिंग में है। बेडरूम के अंदर हम टीवी को बहुत अच्छा नहीं समझते कभी भी, बिल्कुल ठीक है लगाया हुआ है। और इसकी हाइट भी आप देख रहे हैं, हाइट भी इसकी बहुत अच्छी है, ये इसी हाइट के ऊपर होना चाहिए। बेडरूम के अंदर अवॉइड करो, स्टडी रूम में अवॉइड करो, पूजा रूम में अवॉइड करो, नहीं होना चाहिए कभी भी। जहाँ पे खाना खाते हैं डाइनिंग टेबल, वहाँ पर अवॉइड करो। इसके बाद आप देखिए और सब टीवी फ्रिज सब ऐसे लगे हुए हैं, बहुत बढ़िया। ये एक किचन है, डाइनिंग एरिया, पेंट्री है। पेंट्री के अंदर आपने देखा कि यहाँ पर डिश वॉशर होते हैं, हमारे पास माइक्रोवेव होते हैं, या जो भी ऐसे अप्लाइंसेज होते हैं वो सब के सब हमारे आ, ये या तो ईस्ट, इसको ईस्ट में लगा सकते हैं आराम से आप, या कर सकते हैं इसको साउथ में। अगर ये डिश वॉशर है तो उसको आप नॉर्थ ईस्ट में भी ले सकते हैं, नॉर्थ में ले सकते हैं आराम से, कोई समस्या की बात नहीं है। और वरुण जिसको कहते हैं, जल का राजा वरुण, वेस्ट, इन सब चीज़ों में अगर मजबूरी पड़ जाती है तो आप वेस्ट में भी कर सकते हैं। मुझे लगता है आज मैंने इस वीडियो में थोड़ा लंबा तो हुआ, लेकिन मैंने इसमें आपको जो है काफ़ी कुछ समझाया। आपके जितने भी अप्लायंसेज आपके घर के अंदर हैं, मैंने सबके बारे में आपको डिटेल में बताया। अपने अपने घर में मैक्रो टू माइक्रो चलना है, एक पूरे घर में, घर के बाद कमरे में। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा, ज़बरदस्त डिमांड में था ये। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक करना ना भूलना, शेयर करना मत भूलना। और फर्स्ट टाइम अगर आपने देखा है Dr Anand Bhardwaj को YouTube वीडियो पर, तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि मेरे जितने वीडियो होते हैं हर वीडियो होता है बहुत ज़्यादा बेशकीमती। अगले वीडियो में फिर से मुलाकात करता हूँ आपको, मिलता हूँ मैं आपसे एक नया टॉपिक लेकर आऊँगा। तब तक के लिए दे आप मुझे इजाज़त। नमस्कार, धन्यवाद, thank you and take care.